कभी इस काम से रोज 50 रुपे कमाती थी राखी सावन्थ आज हैं करोडों की मलकिन बलेवोड इंडिस्ट्री से लेकर टीवी इंडिस्ट्री तक में धमाल मचाने वाली राखी दिन है आज राखी अपना 41 वाई जन्व दिन मना रही है आज हम आपको बताने डा रहे हैं राखी से जुड़े कुछ ऐसे किस्से जिनके बारे में आप शायरद ही जानते होंगे आए आपको बताते हैं राखी ने अपना बच्पन बहुत परिशानियों और डर में गुल जा रहा है उन्होंने केवल 11 साल की उम्र में टीना अंबानी की शादी में लोगों को खाना सर्व किया था जी हां और आज के समय में वही राखी सावंत मुंबई के पोश इलाके में आलिशान बंगले में रहती हैं राखी बता चुकी हैं कि उन्होंने 11 साल की उम्र में डांडिया नाचने की जिक्की थी तो उनकी माँ और मामा ने मिलकर उनके लंबे बाल काच दिये थे उस समय उनके बालों को कुछ ऐसे काटा गया था कि उन्हें देखने पर लग रहा था कि बालों को जला दिया गया है उस समय राखी पूरे दिन आईने के सामने खड़ी होकर रोई थी और उसी दिन राखी ने यह फैसला कर लिया था कि वे अपने परिवार के खिलाव जाकर ही सारे काम करेंगी राखी ने एक बार एक इंटर्व्यू में बताया था कि वे उस परिवार से तालुक रखती हैं जहां महिलाओं को किसी प्रकार की कोई छूट नहीं दी जाती है ऐसे परिवार में महिलाओं को पैरों की जूती समझा जाता है इसी के साथ राखी ने इंटर्व्यू के दहरान बताया था कि उनके परिवार में किसी भी महिला को किसी भी पुरुष्प से आंग मिलाने की इजाज़त नहीं है यहां तक की महिलाएं घर की छद या बेलकॉनी में खड़ी भी नहीं हो सकती है उन्हें पारलर्ग या बाजार जाने की इजाज़त नहीं है इतना सब होने के बाद भीग घर वाले पैसे कमाने के नाम पर लड़कियों से कुछ भी करा सकते थे दस साल की उम्र में परिवार वालों ने राखी से टीना अंबानी की शादी में खाना सर्व कराया था केटरिंग के इस काम के लिए उन्हें हर रोज के 50 रुपए मिलते थे